प्यारे विद्यारतियों, आई दी वीडियो वीच अपना सॉल्व करना जा रहे हैं नेशनल अचीवमेंट सर्वेधा, फोर्टनाइट्री टेस्ट वन, फॉर्ट क्लास एट के लंबी शोटी शोटी नूँ 90 डिग्री ते सामुद पाजिद कर दी है सामधु पाजित में दो ब्राबर पा गांवेचे वंड दी है इना दे अंत बिंदुवानू मिलाउन ते केडी आकरिती बनेगी ते पहला इस दी एक डियाग्राम देना आले इसनू सिख देयां ते ए नीचे आपानू चार इस दियां आप्शन देती हैं हुई हैं ये चार आप्शन विचे आपान देखना है कि वो केडी आकरिती बनेगी आपानू की क्या गया है एक तेन मीटर लंबी सोटी है ते उसनू काटरी है एक पांज मीटर लंबी सोटी नबे डिगरी कोणते ये देखो जी ए आपने को एक आपाबना लेने हां तेन मीटर लंबी सोटी एक तेन मीटर लंबी सोटी लेली है जी आपान इसनू सामद पाजित कर रही है एक पांज मीटर लंबी सोटी सामद पाजित मतलब इसनू दो ब्राबर पांगा मेंच बाढ़ रही है इसनों एक पांज मीटर लंबी सोटी आपांगी करना है इसनों दो ब्राबर पागांवेच बांड रही है इट मीन देखोन इदर वड़ा जो हिस्सा है ये वड़ा हिस्सा इस हिस्से दे ब्राबर हो जाएगा पूरी सोटी आपने को जो ब्लू कलर चितानों सोटी नजरार सी ये तेन मीटर है ये लाल वाली जो सोटी है ये पांज मीटर लंबी है इसने जो तेन मीटर लंबी सोटी है इसनों एकता नब्बे डिगरी ते कट्या है इट मीन इस जगा ते चारों पासे नब्बे डिगरी कौन बनेगा ये चारे पासे नब्बे डिगरी कौन बन रहा है त दोनों हिसे जो blue color दे दोनों हिसे हां ओकी हो जानेगे साम्ध पाजी तो ब्राबर पागा विच बंढ़े जानेगे दोने पासे 3.02 ते 3.02 दो नीटर आ जाएगा जी एवी तेन बटा दो मीटर सो जाएगी एवडाहिसा भी थेन बटा सुट दो भूब कहता टार बिंक में भर में едप कि नहीं मुक्रा नेकृट इस दे एंडप यह से श्ऑं से आस्यंद देखिंर여 जोड़ देता है अंत बिंदुवानू जो अंत बिंदुवानू जोड़ के देखो केड़ी अकृती बन रही है ते ये अपनू राइट आप्शन नज़रा रही है जी एक बन गहे है अपने को पतांग काइट जी माइनस पी पॉन क्या हूँ दा गुनात्मक उल्ट माइनस पी बटा क्या हूँ दा अपना गुनात्मक उल्ट पता करना है ते इंग्लिश वी स्टेट्मेंट है दा मल्टिपल केटिव इन्वर्स ओफ माइनस पी बाई क्यू ते इंग्लिश वी चुसनू अपना केदने है हान multiplicative inverse पंजाबी विच उसनों किया जानदा है गुनात्मक ओल्ट ते ए नीच्च आपानों चार आप्शन देती है हान ए चार आप्शन विच आपां देखना है माइनस पी बटा क्या उदा गुनात्मक ओल्ट की हुनदा है जी आपानों जो दितता होया है minus p by q minus p बटा क णов दा अपनकी पता करना है गुणात्मक old ज़ाँ उसनों पंजाबी वेच कहा देने हाँ गुणात्मक old इंग्लीष वेच कहा देने हाँ multiplicative inverse इस दा multiplicative universe ज़ा गुणात्मक old की आएगा इस दे विच आपनकी करना हुनदा गुनात्मक उल्ट जा मल्टिपल केटी इन्वर्स देवेच जो आंच है वो हार वाली जगा चला जाएगा ते हार जो है वो आंच वाली जगा ते एट मीन आपां उपर नीचे जो नंबर हान उना धा स्थान चेंज कर देना है उपर वाला नंबर नीचे आजाएगा नीचे जाएगा ते माइनश नो चुण अपां उपर हां चेंज कर देने हां धेखो उपर नीचे क्यों है ऊपर चला जाएगा ते उपर वाला जो पी है ओ नीचे आ जाएगा यह जो मल्टीपल के टीव इन्वर्स गुनात्मक उल्ट किन आगया है माइनस क्यों बठा पी ते C option is the right option So next question अपने को इस तरह है जी दित्ती गई सांख्या रेखानू वेखो अते पता करो हेठा दित्तेयां वेचों किस दा मुल सब तों जादा होवेगा observe the given number line and find which of the following is the greatest ए नीचे अपनू चार option देती है ए चार option विच आपना देखना है किस दी सब तों जादा value होएगी ते ए थे अपनू number line देती हुई है number line दे center विच तों देखो 0 नज़र आ रहा है ते एक सज्जे पासे B है ते उस दे खबे पासे A लिखिया होया है तोन अपन इस question दो solve करना लिकी करना है A एते B नू अपना numbers दे विच परना convert कर लाना है 0 तो सज्जे पासे जो right side है उस तरफ अपने को plus वाले number हों देहां ते इसलिए अपना B नू number 1 के लिख लाना है ते 0 तो खबे पासे जो left side है उस जगा ते अपने को minus विच नंबर हों देहां ते अपना A नू लिख लेना है माइनस एक लिख लेना है ते A अपने को minus एक ते B अपना एक ते फिर नीचे जो चार अपने या option अन इस विच अपना देखना है A एते B दा मूल पर के किस दी सब तों ज़ादा value हों दी है किस दा जो मूल है सब तों ज़ादा है पहला देखो अपने को है A प्लस B तो फर्स देखो अपने को है ते इसमों अपना किस तरह solve करना है A दी value अपने को है जी minus 1 ते बिच कार प्लस दा साइन है ते फिर B दी value अपने को है जी 1 1 minus 1 A cutting होके स्टोंड अपने को किन आ जागा 1 देविच देविच एक minus हो जागा ते अपने को answer किन आ जागा 0 होन दूसरी option चेक कर देए हैं दूसरी option देविच आपने को की है B minus A B दी value अपने को स्टोंड 1 है फिर minus फिर A दा मूल भी देखो अपने को minus 1 है माइनस माइनस ये थे अपने को की हो जाएगा प्लस ते नार एक का जाएगा ते एक जमा एक स्टोंड अपने को इस दी value हो जाएगी दो होन अगला अपने को है A ते B आपस विच गुना हान multiply हान एक नूँ आपने को देखो पहला A है A अपने को minus 1 है A minus 1 है ते जो B है वो अपने को 1 है एक के नूँ minus 1 के देना लगुना करांगे ते minus 1 का जाएगा ते चौथी option अपने को है A बटा B A अपने को minus 1 है B अपने को 1 है 1 बटा minus 1 A एक का जाएगा ते A होन सुन अपने को चार option आगे हैं जी दिखो चार अपने को number आगे हैं ये चार number विच्छों देखो केड़ा सब तो वड़ा number है ते आपने नजर आ रहे है कि number line दे उपर ए अपने को देखो ए अपने को की है minus 1 है ये 0 है तो ए 1 है अपने को ते ये जो दो number है दो number अपने को इस जगह होएगा जो केक तो भी वड़ा होएगा ये चारो option विच्छों दिखो सब तो वड़ा option अपने को केड़ी है सब तो वड़ा number केड़ा आ रहे है वो B वाली option आ रही है इट मीन B माइनस A जो है उस दा जो मुल है ये चारो विच्छों सब तो वड़ होएगा जी तो नेक्स question इस तरह होए ता उस दे पिता दी उमर नो किस तरह व्यंजक रही दरसाया जा सकता है तो इंग्लिश भी statement पर लेने हां तो फिर इस question नो solve कर दे हां तो ए नीच्छा पनू चार सुन option देती है होई हां ये चार option विच्छ वापा देखना है कि उस दे पिता दी उमर केड़ी होएगी गुर्पीत फादर्स एज is five years more than three times of गुर्पीत एज if गुर्पीत एज is x year then which of the following expression represents गुर्पीत फादर्स एज ते गुर्पीत दी एज आपनू देती होई है जी एक साल ये देखवा पनू गुर्पीत दी उमर देती है एक साल ते गुर्पीत दे जो पिता जी हान उना दी उमर किन दीती होई है गुर्पीत दी उमर दे तेन गुणा मतलब ए जो x है एक गुर्पीत दी उमर है इसनों तेन देन आपना गुणा कर देना है ए तेन एक साल जाएगा तो पांज साल जादा पांज साल जादा मतलब एस दे वेच पांज एड़ कर देऊ जी तो एसनों अपने को आ जाएगी जी गूर्फी दे पिता जी दी उमर ते देखो के डी ऑप्शन अपने को आ रही है यह आपशन is the right option यह देखो किस तरह की था एक सा अपने को गूर्पी दी उमर है गूर्पी दी उमर नों आपने तेंदे नल की कर देता है गुना कर देता है देखो तेंदे नल मल्टिप्लाइ कर देता है ते पांज साल जादा होर उमर है तो उस देविच आप पांज पलस कर देते हैं ए पूरी उमर अपने को किस दी बन गई है उस दे पिता ज़ी उमर जी So next question इस्तरह है जी किसे स्कूल दी एक वशेश जमाद दे हेट लिखे छाड़ ग्राफ नू पढ़के दसों के केड़े दो साला दे वेच विद्यार्थियां दी संख्या दुगणी होई तो ए नीचे अपानों ग्राफ देता होया है इस ग्राफ नू अपान रीड करके देखना है कि केड़े दो साला दे वेच जो वद्यार्थियां दी संख्या है वो दुगणी हो गई जाओ इंगली सुछ नू कहादे है न डबल हो गई है जी तो ए नीचे अपानों चार साल वद्यार्थियां दी संख्या किनी सी वो अपान लिख लेने हैं देखो पहला अपने को साल है जी साल 2000 तो इस विच वद्यार्थियां दी संख्या देखो ग्राफ किते तक उपर नू जा रहा है नंबर ऑफ स्टूर्ट अपान इस तरफ चेक करने हैं ग्राफ देखो कि देयार्थियानी संख्या किनी होगी है ग्राफ किते टच कर रहे है जिदेखो चाली वाली लाइन रेस देखो ग्राफ चाली लाइन रेस तक जा रहे है इतमीन एप्रॉक्सिमेट्री लगपग अपने को पंतारी स्टूरेंट आ जानेगे ते इसे तरह 2003 वड़ा ग्राफ देखो अपने को किते तक जा रहा है यह 60 तक जा रहा है जी 60 वाली लाइन नो टच कर रहा है इड में ए ग्राफ जो है रप्रेजन कर रहा है 60 स्टूरेंट्स नो 60 वद्यार्थिया नो ते हून आपां चेक कर आपां डबल हुई है ते आपां नजर आ रहा है यह जो नंबर आप स्टूरेंट्स लिखे हा न इना विच्छ न भिच नजर आ हरा है कई । जो 60 जो है ओ तीदा की होंदा है डबल होंदा है डुगना होंदा है इट मीन केड़े दो साला दे वेच ए होया है जो T student C ओ दो हजार सांदे वेच सान ते 60 student अपने को होगए 2003 दे विच इट मीन 2000 ते 2003 जो येर है इस दे वेच विद्यारतियां दी संख्या की हो गई है double हो गई है दुगनी हो गई है it means carry option right है जी D option is the right option